ये उम्मीद जगी है कि इस मतदान के बाद, आज के चुनाव के बाद राजस्थान के की क्रिकेट के हित में आज फैसला होगा और आने वाले वक्त के अंदर जब ये मतदान, जब भी पेटियां खुलती है, जब होगा तो उसके बाद राजस्थान की टीम को राजस्थान के नाम से खेलने का मौका मिलेगा। क्रिकेट के लिए आज स्वर्णिम दिन है और मैं ये मानता हूँ कि राजस्थान की क्रिकेट के अच्छे दिन आने वाले हैं।
राजस्थान की क्रिकेट पर जो ग्रहण के बादल मंडराए हुए थे वो बादल सब साफ हो जाएंगे। राजस्थान की क्रिकेट को खुला आसमान मिलेगा और राजस्थान में अच्छी क्रिकेट फिर से शुरू होगी।
अभी तो चुनाव संपन्न हुए हैं, अब उसके परिणाम हाईकोर्ट के बाद आएंगे। उसके बाद पूरा पैनल, पूरी टीम तैंतीस जिला क्रिकेट के साथ बैठेंगे और विकास के मुद्दे पर जो जो हम लोगों ने कसम खा रखी है उसके आधार पर हम राजस्थान की क्रिकेट को आगे ले जाएंगे।
कितना जीत के प्रति आश्वस्त हैं?
सौ प्रतिशत कोई शक नहीं।
इस प्रतिबद्धता को मेरे ख्याल से आपने सुना होगा। अमीन पठान साहब भारतीय जनता पार्टी के नेता है, संयम लोढ़ा साहब कांग्रेस पार्टी के नेता है और नांदू साहब जिनकी जिम्मे राजस्थान में Lalit Modi की एंट्री नागौर के रास्ते होती है। इन तीनों ने कहा हमारी प्रतिबद्धताएं हैं राजस्थान में क्रिकेट का विकास हो, लेकिन ये विकास कैसे मुमकिन हो पाएगा? तीनों के रुख पर बात करना चाहूँगा। कांग्रेस और बीजेपी का जिक्र हम ब्रेक से पहले कर रहे थे। दिनेश शर्मा साहब, आपसे मैं ये जानना चाहता हूँ, कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी दोनों को आपने कहा कि एक सिक्के के दोनों पहलू राजस्थान क्रिकेट के लिहाज से कहे जा सकते हैं। आमीन पठान साहब ने भी जिम्मेदारी संभाली, उस दौर में भी कुछ ऐसा नहीं हुआ। कहाँ लगता है कि सरकार का, भारतीय जनता पार्टी का दखल पूरी तरह से इस बार के आरसी चुनाव में रहा?
देखिए, Ruchir Modi जिस तरह से आए, छः महीने पहले तक कुछ पता नहीं था, अचानक उनके लिए ग्राउंड तैयार किया गया, उसके बाद इलेक्शन कर दिए गए, इलेक्शन का परिणाम घोषित नहीं किया गया, तो अचानक ये सब कैसे हो गया? फिर अभी जो 26 अप्रैल को जो चुनाव होने थे उस समय पे जब देखा गया कि जोशी गुट के पास बहुमत है तो अचानक चुनाव को रद्द कर दिया गया आपने। अलग से कोर्ट अगर नहीं होता तो शायद ये प्रक्रिया वापस शुरू ही ना होती और नवंबर तक Ruchir Modi और Lalit Modi चलते रहते और उसके बाद जब चुनाव होते तो सारी स्थिति पलट जाती।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन जिस ढंग से अचानक एक तो प्रक्रिया को रोका गया और जिस तरह से Ruchir Modi को यहाँ लाया गया वो साफ साबित करता है। उसके अलावा भी परोक्ष रूप से मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, लेकिन कई मंत्रियों के फ़ोन जिला संघों के पास पहुँचे हैं।
हम्म।
जिला संघ जिनके अंदर बेचारे अदने से लोग होते हैं, कोई दुकानदार है, कोई कुछ है, कोई पीटीआई है, तो इन लोगों के पास यदि मंत्रियों के फ़ोन पहुँचते हैं तो ज़रूर दखल कहीं ना कहीं है, बिल्कुल असर पड़ता है।
असर पड़ता है, इस बात का असर तो देखा जा सकता है।
जी।
जी, इस बीच में Ruchir Modi का जब जिक्र आया, मैं अलवर की बात करना चाहूँगा। इस बार अलवर के रास्ते एंट्री हुई, अलवर में भी चुनाव डिस्प्यूट में रहे। कहा गया कि दो जिला संघ हैं, जिस संघ से Ruchir Modi आते हैं <clears throat> उस संघ को आरसीए की मान्यता नहीं है, तो मतलब चुनाव लड़ना, इजाजत मिलना और फिर प्रेसिडेंट कैंडिडेट हो जाना क्या जाहिर करता है?
दिनेश जी।
जी यही तो मैं कह रहा हूँ कि पूरा ग्राउंड तैयार किया गया है, किस तरह से योजनाबद्ध ढंग से आगे बढ़ा गया है कि Lalit Modi की विरासत को Ruchir Modi संभालें।
हम्म।
अगर यह सब नहीं होता तो इतना सब कुछ एक्सरसाइज की ज़रूरत ही नहीं थी। और सारे जिस ढंग से पहले वे आए थे और अपना विज़न उन्होंने रखा था, सो कॉल्ड जैसे कहना चाहिए, और Lalit Modi का एंट्री जहाँ तक संभव है ही नहीं, क्योंकि Lalit Modi life time suspension झेल रहे हैं BCCI से, तो वो BCCI में जा नहीं सकते।
जी। हम्म। हम्म।
तो मोदी अपनी जो लाइन टो करना चाहते थे वो Ruchir Modi के जरिए करना चाहते थे, तो ये सबको मालूम है। और इसमें सरकार का सहयोग नहीं होता तो मैं नहीं समझता इस मुकाम तक पहुंच पाते Ruchir Modi.
लेकिन एक ट्वीट बीते दिनों आया Lalit Modi का, जिसमें कहा गया कि वो चाहते हैं Ruchir Modi चुनाव हार जाए।
जी, बहुत पहले का था और मैं नहीं समझता कि कहने हाथी के दांत दिखाने के और होते हैं, खाने के और होते हैं, तो मैं नहीं समझता कि इस बातों में कोई सच्चाई है, नहीं तो इतनी एक्सरसाइज भी करते ही नहीं।
हम्म। हम्म। जी। उन उनकी आपत्ति के बाद वरना Ruchir Modi क्यों राजस्थान आते हैं, एक बड़ा सवाल छूट जाता है।
क्यों राजस्थान आते आखिर? हाँ जी जी, यही सबसे बड़ी बात है।
जी। आलोक भारद्वाज साहब, सिलसिलेवार जवाब चाहूंगा। Ruchir Modi एलिजिबल ना होने के बावजूद भी चुनाव लड़ रहे हैं, क्या भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से उनको आसरा दे चुकी है?
देखिए अश्विनी जी, सवाल आपने पूछा कि Ruchir Modi एलिजिबिलिटी के बाद भी चुनाव लड़ रहे हैं, रुचिर ना होने के बाद भी चुनाव लड़ रहे हैं, ये आपने कहा।
एलिजिबिलिटी ना होने के बावजूद भी।
मैं अब आपको, और अभी दिनेश जी भी इस बात को कई बार कह चुके हैं कि सरकार का साथ है, सरकार का साथ है।
हम्म।
मैं आपको सबको पहले भी क्लियर कर चुका हूं और आपके माध्यम से पूरी जनता को क्लियर कर दूं कि ठीक है, अगर Ruchir Modi चुनाव लड़ रहे हैं, उसने अपना ग्राउंड तैयार किया है, खुद कोई भी चुनाव लड़ सकता है, Ruchir Modi नहीं, कोई भी अगर वो आ रहे हैं तो आप उस बात को ये क्यों कहते हैं कि सरकार ने, सरकार का कभी, सरकार ने किसी को, सरकार चुनाव के अंदर राजनीति में बिल्कुल दूर है, सरकार ने, सरकार का चुनाव में कोई हस्तक्षेप नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो इस बात को कहना गलत है कि सरकार का कोई आश्रय है, सरकार के लिए सब बराबर है।
तस्वीर पर आ जाऊं, बीती, बीती तस्वीर पर आ जाऊं। अमीन पठान साहब कैसे अध्यक्ष पद पर काबिज हुए, एक बात का जिक्र आया, कैसे जिला संघों के पास मंत्रियों के फोन जा रहे हैं, इस बात का जवाब देना चाहेंगे आप?
देखिए सर, देखिए जिला संघों के पास मंत्री के फोन की आप बात कर रहे हैं, ना तो फोन मैंने सुना ना आपने सुना, दिनेश जी ने कहा और आपने और मैंने माना, और कोई भी कल को आप भी, जिला संघ ने भी कहा फोन हमारे सामने ना तो किसी ने किया।
हम्म। हम्म।
अब अगर किसी ने किसी को फोन भी किया, मैं आपको फिर एक बात कह देना सर, मैं एक अश्विनी जी एक चीज कहना चाहता हूं मैं कि मंत्री भी एक व्यक्ति है, मंत्री भी,
हुजूर आपकी पार्टी के एक एक बोर्ड के चेयरमैन हैं और दूसरे आपकी पार्टी के मीडिया प्रकोष्ठ के चेयरमैन हैं, दोनों के दोनों इस चुनाव में शिरकत कर रहे हैं। कोषाध्यक्ष का चुनाव पोरवाल साहब लड़ रहे हैं और वोटिंग राइट्स जिनके ऊपर टर्म कार्ड जिनको समझा जा रहा है अमीन पठान साहब है। इन दोनों को लेकर कुछ कहना चाहेंगे? इनको कैसे खुलकर इजाजत मिली?
देखिए मैंने जैसा मैंने आपको देखिए मैंने जैसा आपको कहा कि इजाज़त की सब हर व्यक्ति को चुनाव लड़ने का, अगर कोई व्यक्ति है तो वो अगर अपने व्यक्ति लड़ रहा है, सरकार की कोई इसमें नहीं है कि सरकार ने इजाज़त दे के भेजा, ऐसा कुछ भी नहीं है।
हम्म।
सरकार के लिए तो सरकार एक ही चीज़ चाहती है कि भाई क्रिकेट का जो भी जो ये BCCI का जो प्रतिबंध है ये हटे, RCA अपने स्वरूप में लौटे और क्रिकेट की दशा सुधरे। जैसा कि हमारे आप राजीव राठौड़ जी ने आपके सामने जिक्र किया, ये खुद खिलाड़ी रहे हैं, हमने तो उनको खेलते हुए भी देखा है। तो अश्विनी जी, उस तरह के खिलाड़ियों की दोबारा से सरकार का एक ही उद्देश्य है कि राजस्थान की जो प्रतिभाएं हैं ना वो दबे नहीं किसी भी तरह की राजनीति में आके राजस्थान की प्रतिभाएं उभरे।
हम्म। हम्म। चलिए इस दौर में मुझे बता दीजिए, तीन साढ़े तीन साल का सफ़र आप तय कर चुके हैं। राजस्थान की क्रिकेट प्रतिभाओं का जिक्र करना चाहूँगा, जिन पुरस्कारों का जिक्र आपने किया उनमें क्रिकेटर शामिल नहीं है।
जो तस्वीर आपने बयान की उसमें कहा गया कि सरकारी नौकरियां मिलेगी अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ियों का, उनमें क्रिकेट शामिल नहीं है।
वो अंतर्राष्ट्रीय
और ऐसे में कौन सा ऐसा क्रिकेटर है जिसको सरकार कह सकती है कि इस दौर में तैयार किया गया और सरकार आ, मानती है कि ये उनकी कोशिशों का नतीजा है?
देखिए, आपने कहा कि कौन सा आज ठीक है, हम व्यक्तिगत आप सर मैं खेल की बात कर रहा हूँ, खेल की बात कर रहा हूँ, आपने पर्टिकुलर, लेकिन अगर आपकी आज बहस क्रिकेट से ही संबंधित है तो मैं आपको कहना चाहूँ कि जब खेल है तो सरकार का ऐसा नहीं है कि सरकार कोई खेलों में आपस में ये नहीं करती कि नहीं क्रिकेट को मुझे कुछ नहीं करना है, मुझे फुटबॉल को सपोर्ट देना है, ऐसा कहीं भी नहीं है।
अब लगातार जिक्र कर रहे हैं तो मैं जानना चाहता हूं कैसा विकास कर रहे हैं आप। हम्म हम्म
सरकार के लिए सब बराबर है। और जो वस्तुस्थिति सबके सामने है, BCCI का प्रतिबंध, ये जितनी भी थी सारी प्रतिबंध, सब हर व्यक्ति को ये पता है कि क्या ये घटनाक्रम था, कैसे ये घटनाक्रम हुआ।
हम्म
और अब हमें इस बात पर राजनीति नहीं करके सबसे बड़ा उद्देश्य ये होना चाहिए कि ये घटना हटे, प्रतिबंध किसी, मैं यही तो कह रहा हूं आपसे कि इस बात को राजनीतिक रूप से नहीं उठाकर इस पर यह लेना चाहिए जो स्पष्टीकरण है कि हमें जके सर तो आपके सामने आप देख रहे हैं ना, मैं कह रहा था, लेकिन जिस तरह के उत्तर रहे बात में, हर बात में आकर ये जाता है, हर बात में सरकार पे आरोप लगाए जा रहे हैं कि सरकार का सरकार का, सर देखने वाले को सब कुछ दिखता है, आदमी हर व्यक्ति की अपनी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार सबको है, कोई कुछ भी कह सकता है।
कौन कर रहा है राजनीति? पॉलिटिसाइज कौन कर रहा है, मैं ये जानना चाह रहा हूं। जो दिख रहा है उसको ना पूछा जाए। हम्म
मैं तो आपको एक बात कहना चाहूंगा कि और सारे खिलाड़ियों को आपके माध्यम से कहना चाहूंगा, मैं एक लाइन कहना चाह रहा हूँ अश्वनी जी, मैं अश्वनी जी एक लाइन जरूर मैं कहना चाहूंगा आपको रोककर, मैं एक लाइन जरूर आपको रोककर कहना चाहूंगा सारे खिलाड़ियों के लिए कि तनिक नहीं विचलित होना चलती फिरती हारों से, तनिक नहीं विचलित होना चलती फिरती हारों से, शोले ठंडे हो जाते हैं हिम्मत की बौछारों से।
मोहम्मद इकबाल प्रति कमिटमेंट के मुताबिक जुड़ने वाले थे, लेकिन मैं लगातार बीजेपी पे ही आ रहा हूं। मैं CP Joshi पहलू को भी बात करना चाहूंगा। जी हम्म
तो ये सब चीजें ठीक है, खिलाड़ियों को हिम्मत रखनी है और देखनी है हमें क्रिकेट को ही उठाना है।
ये शायद हिम्मत ही है जिसका नतीजा पंकज सिंह भी हैं, लगातार रणजी में सबसे ज़्यादा विकेट लेने के बाद भी अब भी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में दाखिल होने के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। नाथू सिंह है, फिटनेस के लिए जूझ रहे हैं क्योंकि स्थानीय स्तर पर सुविधाएं नहीं मिल पाती। महिपाल लामरोड जिनका जिक्र किया गया, नाम आया, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान बना सकते हैं, लेकिन क्या हो रहा है, सिर्फ नेट प्रैक्टिस के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। खलील अहमद का भी जिक्र करना चाहूँगा। ये सारा नुकसान सियासी तस्वीर के कारण है। आ, इस सवाल को बदल के फिर मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ राठौड़ साहब।
ऐसा है कि देखिए, मैं दिनेश जी की बात सुनी, आपकी भी बात सुनी मैंने।
हम्म
मैं दो चीज़ कहूँगा कि चलो माना जाए कि ये एक इंडिपेंडेंट बॉडी है और यहाँ चुनाव होने ज़रूरी है, पर ये वर्ल्ड का इतिहास का पहला ऐसा चुनाव है जहाँ पे कोई एजेंडा नहीं होता।
हम्म
मतलब कोई एजेंडा नहीं है कि भाई खिलाड़ी के विकास के लिए माई रुचिर जी क्या करेंगे या CP Joshi साहब क्या करेंगे, और इन दोनों को ये पता नहीं बल्ले में वजन कितना होता है। ठीक है, अब रही बात कि साहब तुम चुनाव लड़ रहे हो, सब कुछ कर रहे हो, जो भी टीवी पे आता है साहब हम क्रिकेटरों का विकास करेंगे, विकास क्या करोगे ये तो पूछो उनसे।
हम्म
आज की तारीख में वर्ल्ड दुनिया के इतिहास में पहले ऐसे चुनाव हैं जो बिना एजेंडे के लड़े जा रहे हैं। हमें कोई CP Joshi जी को नहीं चाटना, रुचिर जी को नहीं चाटना, हमको सिर्फ खिलाड़ियों का भला चाहिए। और ये दोनों एज अ क्रिकेटर मेरी ये एक्सपेक्टेशन थी कि ये दोनों हम क्रिकेटर्स को अपने अपने वेरियस एजेंडे ला करके ये बताएंगे कि अंडर 15 क्रिकेट को इस तरह ग्रोथ दी जाएगी, अंडर 17 को इस तरह ग्रोथ दी जाएगी, 19 को ये किया जाएगा, कुछ जो हमारे सेलेक्टेड प्लेयर्स होंगे उनको ऑस्ट्रेलिया भेजा जाएगा, उनको हम इंग्लैंड भेजेंगे, कुछ को हम स्टाइपेंड देंगे, कुछ डिक्लेयर तो करो।
हम्म।
आज हम किसको
एक दौर में हमने देखा था, मैं इंटरप्ट कर, कर रहा हूँ आपको, RCA में एक एकेडमी बनी, ग्रेग चैपल जैसे कोच आए और हमारी जो खेल प्रतिभाएं हैं उनको निखारने की कोशिश की, कुछ को तराशा गया। राजस्थान रॉयल्स के जब मैच हुए उसी दौर में नाथू सिंह की खोज हुई, राहुल द्रविड़ को गेंद डालते वक्त उनको तराशा गया, तलाशा गया, जो भी कह दिया जाए, वो प्रक्रिया अब नहीं है।
नहीं, वो मैं आपकी वो वो मैं देखिए, क्रिकेटर और टैलेंट ये तो किसी के छुपाए नहीं छुप सकता।
हम्म।
आज अगर पंकज सिंह विकेट ले रहा है तो ये थोड़ी कह रहा है कि मैं राजस्थान में मोदी जी की चिट्ठी लेके आया हूँ तू आउट हो जा, या मैं CP Joshi जी की चिट्ठी लेके आया हूँ तू आउट हो जा। टैलेंट को तो कोई छुपा नहीं सकता। वो टैलेंट को ये लोग ना तो इसको वो लोग नहीं नहीं, नुकसान ये होता है कि टैलेंट परफॉर्म करने के बाद में आज वही बम्बई के लड़के या बेंगलोर या हैदराबाद या तमिलनाडु के लड़के, उनके लिए उनकी एसोसिएशन आगे लड़ती है, हमारी एसोसिएशन आपस में ही लड़ती है।
लेकिन नुकसान हुआ है सियासत के कारण।
तो फर्क हो गया ना, यहाँ पे अपने से ही फुर्सत नहीं है तो लड़कों के लिए क्या लड़ेंगे।
हम्म।
और एंड ऑफ द डे मतलब पंकज आज 500 विकेट लेके बैठा है, इतने सारे काम करके बैठा हुआ है, इंडिया टीम में उसके लिए लड़ने की बात तो छोड़ो, खुद बैन होके बैठे हुए हैं हम लोग।
हम्म।
चलो आज बैन भी हट जाता है, और बैन नहीं भी हटता तो भी मतलब लोढ़ा कमेटी के थ्रू एक टीम राजस्थान बनी हुई है, उन लोगों को बोर्ड में जाके पंकज के लिए या नाथू सिंह के लिए या जो भी वेरियस अदर प्लेयर्स हैं उनके लिए लड़ना चाहिए। चलो ये भी आप छोड़ो, लास्ट और मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग है कि किसी का कोई रोड मैप तो हो।
हम्म।
चलो हम तो कह रहे हैं हमें मतलब नहीं ये आए या वो आए, लेकिन आप दोनों अपने रोड मैप तो बताओ जिससे कि चार साल डाउन द लाइन हम ये कह सकें कि आपने रोड मैप बनाया था, आप गलत हो गए।
हम्म।
अब चार साल बाद फिर वही कि साहब क्रिकेट के विकास में काम करेंगे। अरे भाई तुम तो पिछले <laughs> बारह साल से क्रिकेट में विकास कर रहे हो, करा क्या भाई?
विकास हुआ कहाँ पर?
चुनाव है तो एजेंडा होना चाहिए, चुनाव किसी एजेंडे के थ्रू हो, then we can at least hold somebody responsible कि भाई तुम्हारा एजेंडा एक्स था, तुमने ये काम नहीं करे। लेकिन
जयपुर का सवाई मानसिंह स्टेडियम टेस्ट के लिए भी एलिजिबिलिटी नहीं रखता। एक दौर में कहा गया कि ठीक है, अब बेहतर पिचेज में से एक है, टेस्ट मैचेस हो जाएंगे,
देखिए टेस्ट मैच तो हो चुके हैं, पाकिस्तान खेली यहाँ पे, हाँ नहीं वो वो एक
हुआ, लेकिन अब वो नहीं हो रहे कंटिन्यूटी के बाद। नब्बे के बाद इंतजार कर रहे हैं।
नहीं, मैं बताऊं अश्विनी जी, जब Lalit Modi आए थे उन्होंने पहले स्टेडियम के पीछे जो कमिटमेंट कहा था कि मैं वापस इसको टेस्ट ट्रेन बनाऊंगा, लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है कि अभी की स्थिति में दोषी कौन है?
जी, कमिटमेंट कहा। हम्म हम्म
दोषी है राजस्थान में चल रहा स्पोर्ट्स एक्ट। यदि स्पोर्ट्स एक्ट नहीं होता तो आप देखिए कि Lalit Modi एलिजिबल नहीं होते चुनाव लड़ने के, तो ये सारी मुसीबतें आती ही नहीं। और सरकार का, जहाँ तक आलोक जी कह रहे हैं कि सरकार का कोई दखल नहीं है, सरकारों का सबसे बड़ा दखल यही है कि ये लोग स्पोर्ट्स एक्ट को कैरी किए जा रहे हैं।
हम्म हम्म
भाजपा लाई, कांग्रेस ने कैरी किया और
बीजेपी लाई, बिल्कुल।
मैं तो मैं
बीजेपी ने फिर कैरी किया। तो यदि आप स्पोर्ट्स एक्ट को हटाते क्यों नहीं है?
आ रहा हूँ सर।
और फिर मैं कहूँगा कि दखल नहीं है, इसका सबसे बड़ा प्रमाण जो है कि दखल है वह यही है कि सिर्फ क्रिकेट को देख कर ये नहीं, सिर्फ क्रिकेट को निशाना बनाते हैं।
स्पोर्ट्स एक्ट है।
आप देखिए कि उसके अलावा इन्होंने कि फुटबॉल में क्या किया है, टेनिस में क्या किया है, अन्य कितने खेल विवादों में घुसे हुए हैं, शतरंज विवादों के अंदर है, उन पे किसी ने ध्यान नहीं दिया, स्पोर्ट्स एक्ट ने ध्यान नहीं दिया। तो आप देखिए कि इस तरह से कैसे चलेगा कि आप क्रिकेट को निशाना बना के स्पोर्ट्स एक्ट रखते हैं, फिर कहते हैं हमारा दखल नहीं है। तो आपका विवेचना होनी चाहिए, स्पोर्ट्स एक्ट पे विचार होना चाहिए कि आखिर ये क्यों है और क्या फ़ायदा हुआ इससे।
मैं दिनेश जी,
तो सबसे बड़ा दोषी स्पोर्ट्स एक्ट है।
जी, जाहिर है राजीव जी,
जैसे दिनेश जी ने सही बात बोली, आज फुटबॉल में तीन या चार एसोसिएशन है राजस्थान में। आज आपने स्पोर्ट्स एक्ट बनाया, the very purpose and essence of this sports act as far as I understand is कि ये स्पोर्ट्स को स्ट्रीमलाइन करने के लिए था। यहाँ तो और कंफ्यूजन क्रिएट कर दिया आपने। भाई स्पोर्ट्स एक्ट अगर आपसे
सिर्फ क्रिकेट पर लागू कर दिया।
जी, निशाना क्रिकेट है
नहीं, वो तो देखिए क्रिकेट में पैसा है, क्रिकेट में पैसा है, सब लोग आके फोटो खिंचाना चाहते हैं।
हम्म
आज मैं कहूँ कि साहब फुटबॉल में चलें तो शायद हो सकता है इतना टीवी पे एयर टाइम आप भी नहीं दे पाओ, क्योंकि फुटबॉल में जनता भी नहीं स्विच ऑफ करके दूसरे चैनल पे जाएगी। तो ठीक है, मैं क्रिकेट is telegenic, cricket बिक रहा है, वो सब बात ठीक है, लेकिन sports act as a concept खेलों को स्ट्रीमलाइन करने का कंसेप्ट था। कोई भी खेल स्ट्रीमलाइन नहीं हो पाया, तो end of the day it is flawed. और कोई चीज़ फ्लॉड है और आप मतलब आज 160 170 आदमी लेके एमएलए लेके बैठे हुए हो, तो ये तो आपकी विल कहीं ना कहीं डिफीट हो रही है कि आप खिलाड़ियों के लिए, और मैं क्रिकेट की बात नहीं कर रहा, मैं खिलाड़ी कबड्डी, खो खो,
उसको ढोए जा रहे हैं। हम्म
सभी
तीरंदाजी, फुटबॉल, सब खिलाड़ियों की बात कर रहा हूँ कि भाई खिलाड़ियों के लिए क्या कर दिया इस स्पोर्ट्स एक्ट ने। एसोसिएशनों के लिए तो बहुत कुछ कर दिया कि साहब रूंगटा से हटा के मोदी जी को ले आए स्पोर्ट्स एक्ट, और पता नहीं फुटबॉल में और हॉकी में किस चीज़ को ले आए, लेकिन खिलाड़ियों के लिए इस स्पोर्ट्स एक्ट में क्या कर दिया ये मेरे को कोई नहीं समझा पा रहा।
जी।
चुनाव कराते हैं बिना एजेंडे के कराते हैं, हमें ना तो सी मतलब जोशी जी जाके क्रिकेट खेलने वाले, ना रुचिर जी जाके खेलने वाले, ना ये जिलाध्यक्ष खेलने वाले, और सब खड़े होकर कहते हैं खेलों का विकास।
हम्म
विकास।
तो क्या विकास कर रहे हैं मेरे को तो ये समझा दे कोई।
जाहिर है एक बड़ा सवाल है। इस बीच CP Joshi को लेकर भी बात होनी चाहिए। एक बार अध्यक्ष रह चुके हैं, दूसरी मर्तबा मैदान में है, सट्टा बाजार का अपना आकलन है। एक ब्रेक ले रहे हैं, लौटेंगे, चर्चा जारी है।
किसी भी प्रकार के खेलों को राजनीति से दूर होना चाहिए और खेल संघों को तो निश्चित रूप से राजनीतिक पार्टियों के नेताओं से दूर होना ही चाहिए और वहाँ किसी भी प्रकार की राजनीति नहीं होनी।
राजनीति के कारण खेल संघों का भट्टा बैठने वाला है। खेल संघों में अच्छे खिलाड़ी, कोचेज वगैरह जो हैं, उन लोगों के हाथ में सारा नियंत्रण होना चाहिए। काहे को इन राजनेताओं को वहां जाने की जरूरत पड़ती है? गलत।